Welcome friends, myself Rajesh Yadav from Target with Raj YouTube channel. तो दोस्तों आज हम एक बार फिर से आप सभी लोग को तैयारी चार मार्च Chemistry के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आए हैं और ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जी, जो आपको सत्तर नंबर पक्का करने में मदद करेगा। और वो सत्तर नंबर हम कैसे ला सकते हैं, बस इस वीडियो को देखिए, पूरा अंत तक देखिए और एक सौ एक पूरी गारंटी है कि ये क्वेश्चन आपको दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम में मिलने वाला है। तो यदि दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम में अगर आप नाइन्टी प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखिए, ठीक है, और चैनल के साथ जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन ऑन होने पर आपको सारी क्लासेस के वीडियो मिलते रहेंगे। और नया बैच आपको फिफ्टींथ सॉरी जी टेन मार्च से नया बैच भी शुरू हो रहा है, तो हमारे साथ नए बैच में जुड़िए और Chemistry में सत्तर नंबर पाने के लिए, ठीक है, सत्तर नंबर पाने के लिए इस वीडियो को, इस क्लास को देखिए। तो पहला क्वेश्चन देखिए हमारा कर रहा है, हिमांक में अवनमन से आप क्या समझते हैं? हिमांक में अवनमन से आप क्या समझते हो, या फिर हिमांक अवनमन विधि से किसी अवाष्पशील पदार्थ का अणु भार कैसे ज्ञात कर सकते हैं, केवल आपको सूत्र देना है। या फिर हिमांक का अवनमन तथा विलेय के अणु भार में क्या संबंध है। यानी ये क्वेश्चन आपको तीन तरह से पूछा जा सकता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन पूछा है कि हिमांक में अवनमन से आप क्या समझते हो, फिर हिमांक अवनमन विधि से किसी अवाष्पशील पदार्थ का अणु भार कैसे ज्ञात कर सकते हैं, इसका सूत्र के माध्यम से आपको बताना है। फिर थर्ड करा है कि हिमांक का अवनमन तथा विलेय के अणु भार में क्या संबंध है। तो इतना कुछ करने के लिए यदि आप यहाँ से लेके इतना चीज़ जो है अगर आप कर देते हो तो पाँच नंबर आप आसानी से गेन कर सकते हैं। इस पाँच नंबर के लिए आपको मेहनत तो भाई जी तोड़ करना होगा और पूरे हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि क्वेश्चन आपको इस बार ये मिलने वाले हैं। तो चलिए फटाफट देखिए कि हिमांक में अवनमन के लिए क्या है। कहता है कि किसी अवाष्पशील विद्युत अन अपघटन पदार्थ को किसी विलायक में घोलने पर इसके हिमांक में होने वाली कमी हिमांक में अवनमन कहलाती है, ठीक है जी। यानी हिमांक में अवनमन क्या होगा कि किसी अवाष्पशील विद्युत अन अपघटन पदार्थ को किसी विलायक में घोलने पर इसके हिमांक में होने वाली कमी हिमांक में अवनमन कहलाती है। और हिमांक में यह कमी विलेय पदार्थ की मात्रा के समानुपाती होती है। और वो समानुपाती कैसे होगा, तो कह रहा है कि हिमांक में अवनमन, ठीक है, delta by T F is equal to विलायक का हिमांक माइनस विलयन का हिमांक। इसके बाद अब हमारा क्या कर रहा है, हिमांक के अवनमन से किसी अवाष्पशील पदार्थ का अणुभार निम्नलिखित सूत्र के द्वारा हम ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए, हिमांक से अवनमन का जो अवाष्पशील पदार्थ जो होगा ना, जिसके अणुभार को ज्ञात करने के लिए हमारा एक फार्मूला होता है, और वो फार्मूला क्या है कि M is equal to one thousand into K F into W upon delta T F into W. अब जहाँ पर आपको बता रहा है कि क्या चीज़ यहाँ पर है, जहाँ पर डब्लू आपको क्या है, विलेय का भार है, ठीक है, कैपिटल डब्लू क्या है आपका, विलायक का भार है, स्मॉल एम विलेय का अणुभार, डेल्टा टी एफ हिमांक में अवनमन, जहाँ पर विलायक का हिमांक माइनस विलयन का हिमांक, तो यानी के पर विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक। इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को जब सॉल्व करेंगे तो हमें हिमांक का अवनमन तथा विलेय के अणुभार में संबंध भी प्राप्त हो जाएगा, और हिमांक में अवनमन से हम क्या समझते हैं इसके बारे में जानकारी भी मिलेगी, या फिर हिमांक अवनमन विधि से किसी अवाष्पशील पदार्थ का अणुभार हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो इस फार्मूले के द्वारा, इस फार्मूले के द्वारा हम उस अणुभार को ज्ञात कर सकते हैं। और जहाँ पर small W, capital W, K F, delta T F क्या चीज़ दिया गया है, ये सारे का मान यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं। और क्वेश्चन को आप जरूर देखिएगा ताकि आपको बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आने पर उसे छोड़ कर ना आना पड़े, जिससे आपके पाँच अंक आप अच्छे से कंफर्म करने वाले हैं। ठीक है जी, तो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो भाई बस छोटा सा रिक्वेस्ट है, लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जो कुछ भी आपको कुछ क्वेरी हो, कोई पूछने हो, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़िए, Target with Raj चैनल के परिवार का हिस्सा भी बनिए। और नए बैच के लिए आप 10 मार्च से हमारे साथ ऑनलाइन क्लास में जुड़िए, जिसकी टाइमिंग आपको रात आठ बज के फिफ्टीन पी एम से जो है आपको लाइव क्लास की टाइमिंग मिलेगी। ठीक है, तो लाइव क्लास हमारा चलेगा 10 मार्च से। 10 मार्च से आपको ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, जिस पर आपको लिट-, इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर की क्लास के साथ बढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो बेस्ट ऑफ लक भाई कि आप लोग अपना पेपर अच्छे से दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी धमाकेदार क्वेश्चंस के साथ, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के साथ और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। अभी तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।